नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Kanhaiya GS World में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RRC Group D का जो होने वाला एग्जाम है तेईस फरवरी से लेकर के चलेगा, तो उसके परीक्षा के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण जो सीरीज होने वाला है। इस सीरीज में हम लोग Group D में पूछे गए प्रीवियस ईयर के Science के क्वेश्चन को हल करने वाले हैं। और क्वेश्चन कितना रहेगा, एक हज़ार प्लस रहेगा, जो कि प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में चाहे एएलपी हो जाए, ठीक है, एनटीपीसी हो जाए, या प्रीवियस साल जो Group D का हुआ था उसके बाद उसके उसका क्वेश्चन हो जाए, इन सब के बारे में हम लोग एक हज़ार से भी ज़्यादा प्रश्नों को निपटाएंगे इस सीरीज में, ठीक है। और आपके लिए एकदम बूस्ट का काम करेगा, इसीलिए हमने नाम रखा है इसका बूस्टर डोज। क्या है? बूस्टर डोज, जो कि प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में पूछे गए सभी क्वेश्चन हैं। तो चलिए बिना देरी के हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और यदि आप पहली बार Kanhaiya GS World पे आए हैं तो यहाँ पर चैनल को दबा करके, मतलब लाल वाली बटन दबा करके सब्सक्राइब कर लें और बगल में घंटे वाले निशान को भी दबा लें, ताकि आपको डेली का डेली नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हम लोग एक हज़ार से भी ज़्यादा प्रश्नों को इस सीरीज़ में निपटा देंगे, ताकि आने वाले परीक्षाओं में हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो। और वीडियो आपको यदि पसंद आए तो यहाँ पर लाइक वाला बटन का ऑप्शन है, इसे दबा दीजिएगा और नीचे कमेंट करके तो ज़रूर बताइएगा आपको यह सीरीज कैसी लगी, ठीक है। और इसमें जो क्वेश्चन रहेंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री प्लस बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट्स के रहेंगे, ताकि, ताकि आपके लिए हेल्पफुल हो, ठीक है। तो देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन आ चुका है, पूछ रहा है कि भार का एसआई मात्रक क्या है। तो बताइए आंसर। जितना क्वेश्चन आएगा आप आंसर लिखते जाइएगा और लास्ट में कमेंट करके बताएं कि आपका कितना सही हुआ। तो यहाँ पर पहला पूछा भार का एसआई मात्रक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन। अब न्यूटन तो इसका हो गया, लेकिन किलोग्राम दिया है तो किलोग्राम किसका होगा, किलोग्राम किसका मात्रक है, तो किलोग्राम मात्रक है भौतिक, मतलब भौतिक राशि द्रव्यमान का। तो द्रव्यमान का मात्रक क्या है, किलोग्राम। और इसके अलावा अन्य भी जान ले, समय का मात्रक सेकंड होता है, सभी को पता है। विद्युत धारा का एम्पियर होता है, ज्योति तीव्रता का कैंडेला होता है। तो यह सब इसके मात्रक हैं। यहाँ पर ये कहाँ क्वेश्चन पूछा गया है, तो RRC ALP technician वाला जो परीक्षा 2018 में हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा न्यूटन। भार का एसआई मात्रक क्या है, न्यूटन। अब क्वेश्चन नंबर दो, वही वाला क्वेश्चन रिपीट कर दिया है, बस केवल इसका लैंग्वेज चेंज कर दिया है। पूछा है भार का एसआई मात्रक क्या है, तो क्वेश्चन सेम तो वही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे हम लोग कि संवेग का इकाई मात्रक क्या है। तो देखिए इसके लिए आपको समझना होगा संवेग होता क्या है, ठीक है। संवेग वह है जब कोई वस्तु है उसके द्रव्यमान में उस वस्तु के वेग से गुणा कर दें, ठीक है। तो क्या है यहाँ पर द्रव्यमान, ठीक है, और इसमें वेग से गुणा कर दें तब हो जाता है संवेग। तो अब इसका मात्रक निकालने के लिए हम कैसे इसका मात्रक निकालेंगे, द्रव्यमान क्या होता है, किलोग्राम, और संवेग, वेग क्या होता है? वेग होता है मीटर प्रति सेकेंड, मीटर प्रति सेकेंड। तो किलोग्राम का क्या हो जाएगा, यहाँ पर किलोग्राम का किलोग्राम हो जाएगा, अब मीटर से मीटर हो जाएगा, और सेकेंड को जब ऊपर लाएंगे तो सेकेंड इनवर्स हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, सॉरी इसका आंसर क्या होगा बताइए। ठीक है, तो हमने क्या बोला, यहाँ पर किलोग्राम हो जाएगा मीटर और सेकेंड आएगा तो इनवर्स हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, kilogram metre second inverse. Question number next कह रहा है कि उद्योग में शक्ति का इकाई क्या है। उद्योग में यानी कि उद्योग मतलब यहाँ क्या कह रहा है कि यानी कि जो बड़ी इकाई पूछना चाह रहा है कि शक्ति की बड़ी इकाई को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अश्वशक्ति, जिसे हम लोग हार्स पावर कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जान लीजिए एक अश्वशक्ति बराबर कितने वाट होता है, तो सात सौ छियालीस वाट होता है एक अश्वशक्ति या फिर एक हार्स पावर बराबर। हम लोग के अगल बगल या गांव में जो इंजन होता है जिससे पानी निकाला जाता है उसे भी इसी में नापते हैं हार्स पावर। पूछते हैं आपका इंजनवा कितने हार्स पावर का है, ठीक है, तो कहता है आठ हार्स पावर का। हालांकि हार्स पावर नहीं, गांव में तो लोग हाथ पावर कहते हैं, आठ हाथ पावर का, दस हाथ पावर का, वह हाथ नहीं होता है, यही होता है कि हार्स पावर। ठीक है, तो वही है हार्स पावर, इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, आ, इसके अलावा शक्ति बराबर क्या होता है, कार्य बटे समय, यह सब आपको पता है। देखिए और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, ध्वनि को मापने के लिए कौन सी यूनिट का उपयोग किया जाता है। तो ध्वनि मतलब आवाज़, इसको मापने के लिए किस यूनिट का प्रयोग किया जाता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, डेसिबल। ठीक है, ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर जान लीजिए कि जो मानव के लिए उपयुक्त ध्वनि है वह है पैंतालीस डेसिबल। ठीक है, यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मानव के लिए जो उपयुक्त, मानव के कानों के लिए उपयुक्त ध्वनि कितनी है, पैंतालीस डेसिबल। यह डब्ल्यू एच ओ द्वारा यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा इसे निर्धारित किया गया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है, बताइए। जितने भी क्वेश्चन जा रहे हैं आप सबका आंसर एक जगह लिखते जाइए और लास्ट में बताइए कि आपका कितना आंसर सही हुआ। ठीक है, तो उम्मीद है आपने आंसर लगा दिया होगा और ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, विद्युत आवेश का मात्रक होता है कूलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है। तो देखिए प्रकाश वर्ष लोगों के मन में बहुत सारे लोगों को हमने देखा प्रकाश नाम आते ही यहाँ पर लगा देते हैं प्रकाश की गति। नहीं भैया, प्रकाश वर्ष जो है दूरी की मापक है, दूरी की मात्रक है। ठीक है, मतलब दूरी की नापने की इकाई है। और एक प्रकाश वर्ष में जान लीजिए नौ दशमलव चार छः एक गुणे दस के पावर बारह किलोमीटर होता है। ठीक है, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को ही हम लोग प्रकाश वर्ष कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट कर रहा है प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है।
प्रतिरोध मतलब क्या होता है, रुकावट। तो वही पूछ रहा है प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, तो इसका ऑप्शन एकदम नंबर सही हो जाएगा, बताइए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ओम इसका सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर बी ओम। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नवा आएगा। नवा क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि एसआई प्रणाली में प्रतिबल की, कहाँ गया भाई, इधर, हाँ, एसआई प्रणाली में प्रतिबल की मापक इकाई क्या है, तो इसका बताइए आंसर। प्रतिबल बराबर क्या होता है, देखिए प्रतिबल बराबर होता है आंतरिक प्रतिरोध बटे क्षेत्रफल, यानी कि इसका क्या हो जाएगा न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, न्यूटन प्रति metre square, option number C. Next question यहाँ पर कह रहा है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एम्पियर। ठीक है, और आवेश की बात करें तो कूलाम हो जाएगा किसका, आवेश का हो जाएगा, और यहाँ पर कार्य किसका हो जाएगा, जूल, मतलब कार्य का हो जाएगा जूल, और वाट किसका हो जाएगा, वाट हो जाएगा सामर्थ्य का, यानी कि शक्ति का। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है केमिस्ट्री से। ठीक है, तो अब हमने बायोलॉजी का मतलब जो फिजिक्स का पोर्शन था दस क्वेश्चन हमने निपटा दिया। अब आता है बायोलॉजी मतलब केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री के बाद हम लोग बायोलॉजी देखेंगे। इसी तरीके से डेली आपको एक वीडियो मिलता रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए चले और अपना स्कोर काउंट करते हुए चले। तो देखिए इसमें क्वेश्चन पहला है कि निम्नलिखित में से किसके अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है। क्या कह रहा है, किसके अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है, तो याद रखिए जो ठोस होते हैं उनके बीच आकर्षण बल सबसे अधिकतम होता है। कोई भी ठोस वस्तु ले लीजिए, उसे आप तोड़ना चाहेंगे तो जल्दी नहीं टूटेगा। क्यों? क्योंकि उसके बीच आकर्षण बल लगा हुआ है। और वही द्रव वगैरह हुई तो इन सब में आकर्षण बल बहुत ही कम होता है, गैस में तो और भी कम होता है, इसीलिए वह दूर दूर बिखरी रहती है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा एकदम करेक्ट। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि पदार्थ के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो याद रखिए नहीं यहाँ पर पूछ रहा है। तो पहला ऑप्शन दे रहा है पदार्थों के कणों के बीच कोई आकर्षण बल नहीं होता है, और दूसरा कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए हर पदार्थ के बीच में आकर्षण बल होता है, तो पहले ही तो यही सही हो गया, तो ऑप्शन नंबर यही सही हो जाएगा। और यहाँ पर स्थानांतरित ये सब गलत हो जाएंगे। ठीक है, पदार्थ के कणों के बीच कोई अंतर नहीं होता है, अरे भैया होता है, पदार्थों कणों से बना होता है, तो नहीं पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर इसका एक सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नेक्स्ट कह रहा है कि ठोस के कणों के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही है। तो ऑप्शन पढ़ते हैं, वे यादृच्छिक रूप से गति गतिशील होते हैं, उनके बीच बड़े अंतराल होते हैं। तीसरा कह रहा है व्यवस्थित तरीके से विन्यासित, यानी कि अलग-अलग हो सकते हैं, उनमें न्यूनतम आकर्षण बल होता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा, बताइए, सोचिए, इसमें आंसर होना चाहिए।
हाँ, इसका आंसर नंबर सी सही हो जाएगा, व्यवस्थित तरीके से विन्यासित होते हैं। जितने भी ठोस होते हैं उनका एक व्यवस्था क्रम होता है। और ठोस पता ही कि जो पदार्थ अपना आकार हो और आयतन हो निश्चित हो उसे ही ठोस कहते हैं। और द्रव में उसमें आकार आयतन निश्चित, आयतन तो निश्चित रहता है लेकिन आकार ही नहीं निश्चित रहता है, जिस बर्तन में रखेंगे वैसे ही फैल जाएगा, सेम कंडीशन होता है गैस में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्थाएँ तय की गई हैं। तो आपको पता होना चाहिए पदार्थ की पांच अवस्थाएं तय की गई हैं और पांचों कौन कौन से हैं, ठोस, द्रव, गैस, यह तो सभी जानते हैं, और चौथा है प्लाज्मा, पांचवा है बोस आइंस्टीन। ठीक है, तो पांच अवस्थाएं तय की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्थाएं तय की गई हैं। तो वही क्वेश्चन आ गया कि पाँच। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से दी गई आकृति में से कौन क्या अनुमान नहीं लगाया जा सकता। अब इसको ऑप्शन पढ़ना होगा, उस हिसाब से यहाँ पर सही होगा। ठीक है, पहला कह रहा है कि पदार्थों के चारों अवस्थाओं की आणविक व्यवस्था देखी जा सकती है। दूसरा कह रहा है प्लाज्मा एक तरल पदार्थ है जो शरीर के सभी कोशिकाओं में मौजूद है। तीसरा कह रहा है यह आकृति पदार्थ की चौथी अवस्था है, अर्थात प्लाज्मा को प्रदर्शित करती है। पांचवा मतलब चौथा कह रहा है कि यह आकृति पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में जानकारी प्रदान करती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्लाज्मा एक तरल पदार्थ है जो कि शरीर की सभी कोशिकाओं में मौजूद है। और आपको पता होना चाहिए जो हमारा सूर्य है चमकता है वह भी प्लाज्मा से ही बना होता है। प्लाज्मा क्या होता है? प्लाज्मा मतलब ऐसा चीज़ होता है जो न तो ठोस रहे न तो द्रव रहे। जैसे खेखार ले लीजिए, हम लोग थूकते हैं ना खेखार के, और उसके अलावा यदि कोई जानवर मर गया है, अ, मतलब काटा जाता है बकरा वकरा, तो उसका जो खून थोड़ी देर बाद हो जाता है थक्का जैसे, वह भी प्लाज्मा ही अवस्था है। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विसरण अधिकतम तीव्रता से होता है, किसमें विसरण की क्रिया सबसे तेज गति से होती है? विसरण मतलब इधर उधर भागना, तो गैसों में यह सबसे तेजी से होती है, इसमें कोई ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि यदि अमोनिया गैस है तो कपूर क्या है? तो देखिए अमोनिया का संबंध गैस से है तो कपूर क्या है, एक तरीके से रीजनिंग में भी यह प्रश्न पूछ सकता है। तो देखिए अमोनिया गैस है तो कपूर क्या है? कपूर भैया ठोस है। उर्द अगर अर्ध ठोस आपके मन में आ रहा हो तो आपका ऑप्शन गलत है, क्योंकि अर्ध ठोस नहीं है, वह जब धूप में रखा जाता है तब उड़ जाता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कपूर क्या है, तो कपूर भैया ठोस ही होता है, ठीक है, वाइट कलर का होता है और इसमें एक अलग ही प्रकार का गंध आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। तो देखिए कौन सा कथन गलत है तो प्रत्येक को पढ़ना होगा। पदार्थ के कण स्थिर अवस्था में होते हैं। दूसरा कह रहा है पदार्थ के कण बहुत छोटे-छोटे होते हैं। तीसरा पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। और चौथा है पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। तो देखिए इसका ऑप्शन नंबर एकदम सही होगा ए। यहाँ पर गलत पूछा है तो गलत एक हो जाएगा, पदार्थ के कण स्थिर अवस्था में होते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा है कौन सा कथन गलत है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक शुद्ध पदार्थ है, क्या चीज़ शुद्ध पदार्थ है। देखिए यहाँ पर चीनी का घोल, दूध, वायु और मीथेन। तो मीथेन एक शुद्ध पदार्थ है, तो इसे याद रखिए, मीथेन इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मीथेन शुद्ध पदार्थ है, जो कि पृथ्वी की सतह के नीचे पेट्रोलियम पदार्थों के साथ जो प्राकृतिक गैस होती हैं उसके रूप में पाया जाता है, और जहाँ पर दलदली भूमि वगैरह होती हैं वहाँ पर भी इसे पाया जाता है। और इसे आपको याद ही होगा, मीथेन को मार्स गैस भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करा है, देखिए यह क्वेश्चन कथन की तरीके से आ गया, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विधान सत्य है, तो इसे पढ़िए पहले। कह रहा है कि पदार्थ एक प्रकार के अनुसार, ठीक है, पदार्थ के प्रकार के अनुसार कणों के स्थिर के आधार पर आकार बदलता है। उदाहरण के लिए ठोस पदार्थ का निश्चित आकार होता है, जबकि तरल पदार्थ का पात्र आकार मतलब जिस पदार्थ में रखा जाता है वैसे प्राप्त करते हैं, और देखा जाए तो गैस का भी कोई आकार नहीं होता है। और यहाँ पर कह रहा है दूसरा वाला बी वाला कि यह पदार्थों का वह गुण है जिसके कारण उच्च दाब पर उनका आयतन कम हो जाता है और गैसों में यह गुण पाया जाता है। तो देखिए इसमें का ऑप्शन नंबर ए की बात करें, मतलब इसमें यह वाला क्वेश्चन तो गलत हो जाएगा, ये वाला, इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि केवल बी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि हिमेटो आ गया बायोलॉजी से, ठीक है, तो पूछ रहा है कि हिमेटोलॉजी का अध्ययन किससे संबंधित है। तो देखिए हिमेटोलॉजी बताइए क्या होगा इसका, हिमेटोलॉजी का संबंध, तो इसका सही हो जाएगा रक्त, यानी खून से संबंधित है हिमेटोलॉजी। तो यहाँ पर रक्त यानी कि खून से संबंधित है, और पौधे का प्रजनन नहीं होगा, हड्डियों, ठीक है, ये सब नहीं होगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है मार्फोलॉजी क्या है। तो मार्फोलॉजी मतलब पूछना चाह रहा है क्या है, तो इसका सही जवाब होगा जीव की आकृति और संरचना और विशिष्ट संरचना गुणात्मक का अध्ययन को मार्फोलॉजी कहते हैं। कीड़े के अध्ययन को नहीं कहा जाता है, मानव विकास का अध्ययन नहीं कहा जाता है, और निर्भरता तो नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जीवों की आकृति, उनकी संरचना और विशिष्ट संरचना गुणों पर अध्ययन किया जाता है, इसी को मार्फोलॉजी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से किसमें मनुष्य का अध्ययन होता है। देखिए इसमें मनुष्य के अध्ययन की बात करें तो इसका सही हो जाएगा एंथ्रोपोलॉजी। आर्कियोलॉजी में पुराना जो घर वगैरह होता है, ठीक है, यानी पुरानी वस्तुओं का अध्ययन करते हैं, ज़मीन से निकली हुई आर्कियोलॉजी, और एंड्रोलॉजी भी नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी का एंड्रोलॉजी में क्या होता है, पुरुष के स्वास्थ्य से संबंधित बातों को अध्ययन किया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी यानी कि एंथ्रोपोलॉजी सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जीव मतलब जंतु विज्ञान के किस शाखा का मानव जाति के समाजशास्त्र के अध्ययन से गहरा संबंध है। तो देखिए इसका सही हो जाएगा, पहला कह रहा है एम्ब्रियोलॉजी, कह रहा है दूसरा जियोग्राफी, तीसरा फिजियोलॉजी, चौथा एंथ्रोपोलॉजी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है। जंतु विज्ञान को क्या कहते हैं, एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। और एक बार फिर से यदि अभी तक आप देख रहे हैं तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटा उंटा को निशान को दबा दें, आपको डेली ऐसा मिलेगा। अब नेक्स्ट कह रहा है कि निषेचन, विकास, विभाजन और विभिन्नता के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच बताइए, इसे निषेचन, विकास और विभाजन, तो निश्चित रूप से इसे क्या कहा जाएगा, भ्रूण विज्ञान, क्योंकि यह जो घटना होती है भ्रूण में होती है। निषेचन, विकास, विभाजन, विभिन्नता के अध्ययन को ही भ्रूण विज्ञान कहा जाता है। अनुवांशिकी तो होगा नहीं और यह सब नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि पौधों में बीमारियों का अध्ययन और वह तरीका जिससे पौधे विरोध करते हैं उसके संक्रमण का सामना करते हैं क्या कहलाता है। तो पौधे विरोध करते हैं और संक्रमण का सामना करते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, फाइटो पैथोलॉजी। अब देखिए विरोध करते हैं मतलब क्या करते हैं, फाइट करते हैं, लड़ते हैं, तो फाइटोलॉजी हो जाएगा, इसको यहाँ से पकड़ लीजिए। और यहाँ पर अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आया। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जीवित जीवों मतलब जीवित चीज़ों पर मृदा के प्रभाव का अध्ययन मृदा विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत आता है। तो इसका इसका बताइए आंसर क्या होगा। जी मतलब जीवित चीज़ों पर मृदा के प्रभाव का अध्ययन, जीवित चीज़ों पर मृदा के प्रभाव का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत आता है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा एडाफोलॉजी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, एडाफोलॉजी कहते हैं जीवित चीज़ों के मृदा के प्रभाव वाला। और एंड्रोलॉजी की बात करें तो एंड्रोलॉजी पुरुषों में जो बांझपन होता है और यौन रोगों के अध्ययन को एंड्रोलॉजी कहते हैं। और डेस्मोलॉजी कहते हैं एनाटॉमी के अंतर्गत स्नायुबद्ध का अध्ययन यहाँ पर कहलाता है। और एग्रो बायोलॉजी के अंदर कृषि के पौधों का से संबंधित अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से शरीर विज्ञान एवं चिकित्सा की वह कौन सी शाखा है जो पुरुषों के विशिष्ट रोगों एवं स्थितियों से संबंधित है। तो देखिए अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में हमने बताया सेम चीज़ यहाँ पर पूछ दिया, तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि एंड्रोलॉजी जो है पुरुष के चिकित्सा से संबंधित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नवा कह रहा है निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान की कौन सी प्रमुख शाखा है यकृत के उपचार और अध्ययन के लिए मतलब संबंधित है। तो देखिए यकृत वाला है तो यह तो एकदम आसान क्वेश्चन पूछ दिया, इसका क्या होगा, हेप्टोलॉजी। हेप्टोलॉजी में हम लोग क्या अध्ययन करते हैं, लीवर से संबंधित यानी कि यकृत से संबंधित बातों का अध्ययन करते हैं। और यहाँ पर जीरो एक्टिस कर दिया तो यह बूढ़ों से संबंधित है, ठीक ठीक है, बूढ़ों व्यक्तियों के बारे में स्वास्थ्य से संबंधित अध्ययन करते हैं। और यहाँ पर हेलिकोलॉजी कर दिया तो यहाँ पर अल्सर वल्सर जो हो जाता है उसके संबंधी अध्ययन करते हैं। हेट्रोलॉजी की बात करें तो हेट्रोलॉजी में हम लोग अध्ययन करते हैं, ठीक है। हेट्रोलॉजी में क्या हुआ, हम लोग अल्सर का हमने बता दिया। और चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, और यह आज का लास्ट ही क्वेश्चन था, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, हेप्टोलॉजी, यकृत के अध्ययन को कहते हैं हेप्टोलॉजी, ठीक है। तो हमने लगभग तीस पैंतीस क्वेश्चन आज हल किए हैं, आपका कितना सही हुआ ज़रूर बताइए। और वीडियो यदि आपको पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और आपको डेली बेसिस पे ऐसे वीडियो मिलेंगे। और वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।